आप सभी को और विश्व भर में फैले भगवान बुद्ध के अन्युआईयों को बुद्ध पुर्णिमा की बैसाक उत्सव की बहुत बहुत शुब कामना है यह मेरा सवबाग है कि मुझे पहले भी इस पवित्र दीन पर आप से मिलने आप सभी से आशिर्वार लेने का अउसर मिलता रहा है 2015 और 2018 में दिल्ली में और साल 2017 में कोलंबो में मुझे इस कारकम से जुड़ने का आपके बीच आने का मोका मिला था हाँ इस बार परिस्थित्या ही कुछ और है इसलिए आमने सामने आकर के आप से मुलाकात नहीं हो पा रही साथियों भगवान बुद्ध का वचन है मनो पुब्बम गमा धम्मा मनो सेट्टा मनो मया यानि धम्म मन से ही होता है मन ही प्रधान है सारी प्रभुतियों का अगवा है इसलिए आपका और मेरा मन का जो जुड़ाव है उसके कारण सो शरीर उपस्तिती की कभी उतनी महसूस नहीं होती आपके बीच आना बहुत खुशी की बात होती लेकिन अभी आहात हमें वो परमीट नहीं करते हैं और इसलिए दूर से ही टेक्नोलोजी के माध्यम से आपने मुझे अपनी बात रखने का आउसर दिया इससे बढ़कर के संतोस और क्या हो सकता है साथियों लोगडाउन की इस विकट परिस्तितियों में भी वर्चुल बेशाग बुद्धि पुर्णेमा दिवस समारो इसके इस आयोजन के लिए अंतर राष्ट्रिय बाउद संग प्रसंशा के पात्र है आपके इस अभिनव प्रयास के कारण ही इस आयोजन में विश्व भर के लाखो अन्युआई एक दूसरे के साथ जूट रहे है लुम्बिनी, बोदगया, सारनात और कुशी नगर के अलावा स्षी लंका के स्री अनुराधा पूर्शुप और वास्टुवा मंदिर में हो रहे समारों क्वा इस तरह एकी करण कितनी अधुहूत कलपना है कितना सुन्द द्रश्य है हर जगव हो रहे पूजा कारकमों का ओनलाइन प्रसारन होना अपने आप में अधुहूत अनुभव है आपने इस समारों को कोरोना बैश्विक महामारी से मुकाबला कर रहे पूरी दुनिया के हेल्थ वरकर्स और दूसरे सेवा कर्मियों के लिए प्रार्थना सब्ता के रुप में मनाने का संकल पलिया है करुणा से भरी आपकी इस पहल के लिए मैं आपकी सरहना करता मुझे पूरा विश्वास है कि ऐसे ही संगठित प्रयासों से हम मानवता को इस मुश्किल चुनोती से भार निकाल पाएंगे लोगों की परेशानियों को कम कर पाएंगे साथियों प्रतेग जीवन की मुश्किल को दूर करने के संदेश और संकल्प ने भारत की सभ्यता को संस्कृति को हमेशा दिशा दिखाई है बगवान बुद्ध ने भारत की संस्कृति और इस महान परंपरा को बहुत सम्रुद्द किया है वो अपना दीपक स्वयम बने और अपनी जीवन यात्रा में दूसरों के जीवन को भी प्रकासित करते रहे और इसलिए बुद्ध किसी एक परिस्तिती तक सिमित नहीं है किसी एक प्रसंग तक सिमित नहीं है सिदार्थ के जन्म सिदार्थ के गवतम होने से पहले और उसके बात इतनी शताब्दियों में समय का चक्र अनेक स्थितियों परिस्तितियों को समेटते हुए निरंतर चल रहा है समय बडला स्थिती बडली समाज की व्यवस्ताएं बडली लेकिन भगवान बुद्ध का संदेश हमारे जीवन में निरंतर प्रभामान रहा है ये सिर्फ इसलिए संबव हो पाया है क्योंकि बुद्ध सिर्फ एक नाम नहीं है बलकि एक पवित्र विचार भी है एक ऐसा विचार जो पत्तेक मानव के रुदह में धड़कता है मानवता का मारदर्शन करता है बुद्ध त्याग और तपस्या की सीमा है बुद्ध सेवा और समर्पन का परिया है बुद्ध मजबूत इच्छा सकती से सामाजिक परिवर्तन की पराकाष्टा है बुद्ध वो है जो स्वयम को तपा कर स्वयम को खपा कर खुद को निचावर करके पूरी दुनिया में आनंद फैलाने के लिए समर्पीत है और हम सभी का सौभागे देखिए इस समय हम अपने आसपास ऐसे अनेकों लोगों को देख रहे हैं जो दूसरों की सेवा के लिए, किसी मरीज के इलाज के लिए, किसी गरीब को भोजन कराने के लिए, किसी असपताल में सफाई के लिए, किसी सड़क पर कानून व्यवस्ता बनाये रखने के लिए 2400 घंटे, 2400 घंटे काम कर रहे हैं, भारत में, भारत के बाहर, ऐसा प्रतेग व्यक्ति, विश्व के हर कोने में, ऐसा प्रतेग व्यक्ति, अभिनंदन का पात्र है, नमन का पात्र है, साथियों, ऐसे समय में, जब दुनिया में, उथल पूथल है, कईबार, दुख, निराशा, हतासा का भाव, बहुत ज़्यादा दिता है, तब, भगवान बुद्ध की सीख, और भी प्रासंगीक हो जाती है, भगवान बुद्ध कहते थे, कि मानव को निरंतर, ये प्रयास करना चाहिए, कि वो कठीन स्थित्यों पर विजय प्राप्त करे, उनसे बहार निकले, ठक कर रुख जाना, ये विकल्प नहीं हो सकता, आज हम सब भी, एक कठीन परिस्तिती से निकलने के लिए, निरंतर जुटे हुए हैं, साथ मिलकर काम कर रहे हैं, भगवान बुद्ध के बताए, चार सत्य, यानि, दया, करुणा, सुख दुख के प्रती समभाव, और जो जैसा है, उसको उसी रूप में स्विकार रहा हैं, ये सत्य, निरंतर, भारत भूमी की प्रेना बने हुए है, आज आप भी देख रहे हैं, कि भारत निश्वार्थ भाव से, बिना किसी भेद के, अपने यहां भी, और पुरे विश्व में, कहीं भी, संकट में घीरे व्यक्ति के साथ, पूरी मजबूती से खड़ा है, लाब, भानी, समर्थ, असमर्थ से, अलग, हमारे लिए, संकट की ये घड़ी, सहायता करने की है, जितना संबो हो, मदद का हाथ, आगे बढ़ाने की है, यही कारण है, कि विश्व के अनेग देशों ने, भारत को, इस मुश्किल समय में याद किया, और भारत ने भी, हर जरुरत मन तक, पहुंचने में, कोई कसर नहीं छोड़ी है, भारत, आज प्रतेग भारतवासी का जीवन बचाने के लिए, हर संभव, प्रयास्तों करी रहा है, अपने वैश्विक दाइत्वों का भी, उतनी ही गंबिरता से, पालन कर रहा है, साथियों, भगवान बुद्ध का, एक एक भचन, एक एक उपदेश, मानवता की सेवा में, भारत की प्रतिवद्धता को, मजबूत करता है, बुद्ध, भारत के बोध, और भारत के आत्मबोध, दोनों का प्रतिव है, इसी आत्मबोध के साथ, भारत, निरंतर, पूरी मानवता के लिए, पूरे विश्व के हित में, काम कर रहा है, और, करता रहेगा, भारत की प्रगति हमेशा, विश्व की प्रगति में सहायक होगी, साथियों, हमारी सफ़ता के पैमाने और लक्ष, दोनों, समय के साथ, बदलते रहते हैं, लेकिन, जो बात, हमें हमेशा ध्यान रखनी हैं, वो ये, कि हमारा काम, निरंतर सेवा भाव से ही होना चाहिए, जब दूसरे के लिए करुणा हो, संबेदना हो, और सेवा का भाव हो, तो ये भावनाए हमें, इतना मजबूत कर देती हैं, कि बड़ी से बड़ी चुनोती से, आप पार पा सकते हैं, सुपबुद्धम पभुजन्ती सदागोतम सावका, यानि जो दिन रात हर समय मानोता की सेवा में जुटे रहते हैं, वही बुद्ध के सच्चे अनुआई हैं, यही भाव हमारे जीवन को प्रकाश्मान करता रहे, गतिमान करता रहे, इसी कामना के साथ आप सभी का बहुत-बहुत आभार इस मुश्किल परिस्तिते में आप अपने परिवार का जिस भी देश में आप हैं, वहां का ध्यान रखे, अपनी रक्षा करें, और यथा संभव दूसरों की भी मदद करें, सबका स्वास्त उत्तम रहे, इसी मंगल कामना के साथ मैं मेरी बाणी को विराम देता हूँ, धन्यवाद, सर्व मंगलम सबका इसार के साथ में आप हैं, नहीं अपना अपने दूदर के साथ को विर दो विराम आप हैं, यहां कार हैं, वहां के लाओए आप हैं,